नमस्कार दोस्तों, Rajasthan APO वैकेंसी की बात करेंगे और इसके सिलेबस को देखेंगे। देखिए, सबसे अच्छी बात क्या है कि सिलेबस भले लंबा है लेकिन प्रक्रिया द्विस्तरीय है, यानी रिटन एग्जामिनेशन के बाद सीधे आपका इंटरव्यू होना है, साक्षात्कार होना है। और अगर आप रिटन में अच्छा नंबर कर ले रहे हैं तो इंटरव्यू में भी आपका लगभग तय हो जाता है। तो एक जो ये पूर्वाग्रह बना हुआ है कि राजस्थान अन्य राज्यों को नहीं लेता है, तो इस मिथक को आप वैसे भी तोड़ सकते हैं अगर आप मुख्य परीक्षा यानी जो प्रथम चरण है रिटन एग्जामिनेशन का, उसमें आप अच्छा करते हैं तो। देखिए, ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेंगे और इंटरव्यू रहेगा, दो ही प्रक्रिया मैंने आपको बताया। तो मुख्य परीक्षा से आप ये आकलन मत करिएगा कि शायद ये लिखित मिलेगा, एमसीक्यू रहेंगे, नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, याद रहना चाहिए। और इसमें जो पेपर वन और पेपर टू हैं, तो पेपर वन में तो मान लीजिए बारह एक्ट आ ही रहे हैं, बारह से ज़्यादा एक्ट्स हैं। दूसरे में जो है वो लैंग्वेज का पेपर रहेगा जिसमें हिंदी और इंग्लिश आएंगे। पचास नंबर का पेपर रहेगा आपका लैंग्वेज का जो पेपर टू है, और लॉ का रहेगा डेढ़ सौ नंबर का। तो तीन घंटे का लॉ का और दो घंटे आपका रहेंगे लैंग्वेज का, तो ये पाँच घंटे का पूरा पेपर रहेगा। इंटरव्यू आपका पच्चीस नंबर का रहेगा, यानी दो सौ नंबर का आपका रिटन एग्जामिनेशन और पच्चीस नंबर का आपका इंटरव्यू रहेगा। अब देखिए, यहाँ पर भी सीधे लिख दिया है, इंटरव्यू सिर्फ उन्हीं को आएगा कैंडिडेट को जिन्होंने मिनिमम पैंतीस percent marks in each paper and forty percent marks in aggregate. तो ये दोनों कंडीशन जो है वो आपको पूरी करनी रहेगी, पैंतीस परसेंट मार्क प्रत्येक पेपर में और फोर्टी परसेंट जो है वो एग्रीगेट भी होना चाहिए रिटन एग्जामिनेशन में। और देखिए, it shall be compulsory for the candidate to obtain a minimum five marks in interview, यानी पाँच नंबर आपको पच्चीस में से पाने ही पाने हैं। तो ये बीस परसेंट का रूल कोई दिक्कत नहीं इसमें पाँच नंबर वाले में। अब देखिए, जो पेपर है लॉ का उसमें आईपीसी है, तो इस आईपीसी में आप चैप्टर में मत जाइएगा, लगभग सारे चैप्टर कवर कर लिया है। सेक्शन एक से स्टार्ट कर रहा है, उन्नीस और पाँच सौ ग्यारह तक अपने आप में आ गया है। देखिए, सीआरपीसी की अगर हम बात करें और एविडेंस एक्ट की, तो इसमें भी लगभग सभी चैप्टर हैं। आप हो सकता है कि आप पैराग्राफ वाइज तैयारी करना चाहें तो भी बढ़िया है, लेकिन सीआरपीसी मतलब सीआरपीसी है और एविडेंस एक्ट मतलब एविडेंस एक्ट है, इसको ध्यान में रखिएगा। तो इसमें कुछ छोड़ना नहीं है, इसीलिए देखिए चैप्टर आपको काफ़ी लंबे लग रहे हैं। ये दोनों आपके सीआरपीसी और एविडेंस हो गए। और पार्ट सी यानी जो पहला पेपर लॉ का है वो तीन पार्ट में ए बी सी में बटा हुआ है। सी देखिए, अब आपका यहाँ से थोड़ा चीज़ें टफ होती हैं जहाँ के नंबर आपको डिसाइड करते हैं। N D P S act है एटी फाइव का, ये है। उसके बाद S C S T act है, आर्म्स एक्ट है। अब देखिए S C S T act या आर्म्स एक्ट ये छोटे हैं लेकिन प्रश्न काफ़ी अच्छे बनते हैं। इसके अलावा राजस्थान एक्साइज एक्ट, ये बिल्कुल प्रैक्टिस में नहीं होगा, जो राजस्थान से बाहर के हैं तो इसे अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। इसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट है, और इसमें देखिए सीधे स्पेसिफिक कर दिया है all provisions From section one to sixteen, और सिलेबस में भी जो है आपका वन टू सिक्सटीन दे ही रहा है आपका। अब देखिए pre conception and prenatal diagnostic technique का भी आपका सिलेबस में है और पॉक्सो भी आपका सिलेबस में है। इसके बाद आपका जो है वो महत्वपूर्ण वो हो जाता है डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट, फिर Rajasthan public examination prevention of unfair means act 1992, the indecent representation of women 1986 का act, food safety standard act और राजस्थान बोवाइन एनिमल एक्ट। इसके बाद आपका ये सिलेबस कंप्लीट हो जाता है लॉ का। अब आते हैं पेपर टू की, जो है तो 25 नंबर हिंदी और 25 नंबर इंग्लिश, यानी टोटल 50 नंबर का, लेकिन ये भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। जो हिंदी पृष्ठभूमि के छात्र हैं कई बार होता है वो हिंदी बेहतर कर लेते हैं और लॉ में नहीं कर पाते, इंग्लिश में उतना नहीं कर पाते हैं, माफ़ कीजिएगा। और अमूमन तैयारी वाले ऐसे हैं जो दोनों में अच्छा करते हैं या दोनों में औसत से ऊपर करते हैं, वही यहाँ पे एक एज ले जाते हैं, एक एडवांसमेंट उनको यहाँ पे मिल जाता है। अब देखिए सिलेबस हम देख लेते हैं पहले। देखिए हिंदी में शब्द रचना, संधि एवं संधि विच्छेद, समास, उपसर्ग प्रत्यय, शब्द प्रकार में तत्सम, अर्ध तत्सम, देशज, विदेशज, तद्भव, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, अवयव, शब्द ज्ञान में पर्यायवाची, विलोम शब्द और शब्द युग्मों का अर्थभेद, यानी जब दो ही शब्द एक जैसे लगते हैं लेकिन दोनों के अर्थ अलग-अलग होते हैं उसकी बात। वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द, समश्रुत भिन्नार्थक शब्द, समानार्थी शब्दों का विवेक, उपयुक्त शब्द चयन और संबंधवाची शब्दावली। उसके बाद शब्द शुद्धि से आएगा प्रश्न, व्याकरणिक कोटियों में परसर्ग, लिंग, वचन, पुरुष, काल, वृत्ति, पक्ष, वाच्य, ये सब। वाक्य रचना, वाक्य शुद्धि, विराम चिन्हों का प्रयोग, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, परिभाषिक शब्दावली। इसमें आपका जो लीगल टर्म्स हैं वो दसवां जो पोर्शन है वो यहाँ पर भी इंपॉर्टेंट है और इंग्लिश में भी ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा जब हम इसका सिलेबस देखते हैं। प्रशासनिक विधिक विशेषता लिखा हुआ है। अब देखिए लैंग्वेज भी जो है जनरल इंग्लिश लैंग्वेज का पार्ट भी जो हमारा है पच्चीस पच्चीस नंबर का होना है, आपको बताया ही गया है। Tense, determiners, phrasal verbs and idioms, active and passive voice, coordination and subordination, direct indirect, modal expressing various concepts, obligation, request, permission, prohibition, intention, condition, probability, possibility, purpose, reason, companion, contrast. उसके बाद इंपॉर्टेंट लीगल टर्म्स। तो ये जो परिभाषिक शब्दावली है, जो दसवां पॉइंट है और लैंग्वेज का जो आठवां पॉइंट है वो लगभग सेम है, आपको भाषा का बस अंतर रहेगा। जो तीन महत्वपूर्ण आपको नोट्स नोट दिए गए हैं वो हैं, पैटर्न जो है वो ऑब्जेक्टिव रहेगा। पहला पेपर जो है वो 150 क्वेश्चन कंसिस्ट करेगा, यानी 150 नंबर का है तो 150 क्वेश्चन भी हैं। इसी तरह से जो दूसरा पेपर है वहाँ पे सौ क्वेश्चन रहेंगे। तो यहाँ पे आपको नंबर भी आधे हो जा रहे हैं और क्वेश्चन भी लगभग मतलब वेटेज जो डबल का हो जा रहा है। तो इसे भी आपको ध्यान रखना है, यानी आपको जो अच्छी लीड दिलाएगा वो लॉ है। और इसके अलावा इसमें भी आपको एक्यूरेसी रखनी है पेपर सेकंड में भी, और नेगेटिव मार्किंग का प्रावधान भी है। इस चीज़ पर गौर कीजिएगा, इसको गंभीरता से लीजिएगा। तो ये पूरा सिलेबस है। तैयारी समय ये ध्यान रखें कि यहाँ सिर्फ क्वालिफाई नहीं करना है, आपको जो रिटन एग्जामिनेशन है, जो फेज़ वन है, वही आपका सिलेक्शन दिलाएगा। तो इस पर ध्यान रखें, मेहनत करें, समय अच्छा है। अंतिम तारीख 12 अप्रैल है फ़िलहाल की। अगर आप इसको फॉर्म भर रहे हैं तो बिल्कुल अविलंब भर दीजिए। मेहनत करते रहिए, निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी। धन्यवाद, शुभकामनाएं।